गाइस आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं क्यू डेटा स्ट्रक्चर। आप लोगों ने इंडियन रेलवे में ट्रैवल किया होगा, इंडियन रेलवेज सभी ने किया होगा यार। और अगर आप लोग बाहर रहते हो तो किसी ना किसी रेलवे में आपने ट्रैवल किया ही होगा, नहीं तो इंडिया आना मैं करवा दूंगा कभी आपको इंडियन रेलवे में ट्रैवल। तो क्या होता है कि जब आप टिकट काउंटर लेते हैं जनरल का, भी मत कहना मैं रिजर्वेशन करवा लेता हूँ और ये वो, जब आप जनरल का टिकट ले रहे हैं तो आपको लगानी पड़ती है एक लाइन, और अगर आपने लाइन तोड़ी ना तो लोग जो होते हैं वो पीछे पड़ जाते हैं आपके। तो आपको पता ही होगा, ये सिर्फ इंडियन रेलवे के लिए बात लागू नहीं होती है, कहीं भी आप लाइन नहीं तोड़ सकते। तो ये हम कहते हैं कि ये है हमारी क्यू। कहते हैं ना लाइन में आ जाओ, इंडिया में लाइन बोलते हैं लोग, कहते हैं भाई साहब लाइन में आओ, क्या कर रहे हो, बीच में क्यों घुस रहे हो, हाँ भाई। तो इसे कहते हैं एक्चुअली क्यू, ठीक है। इंग्लिश में डेटा स्ट्रक्चर को भूल जाओ एक मिनट के लिए, इसको अंग्रेजी में ही कहते हैं क्या, क्यू। आपने देखा होगा कि you are number one in the queue, number two in the queue, number three in the queue, ऐसे करके जब आप फ़ोन पे बात करते हो तो आता है बोल के, कभी लैपटॉप में आप चैटिंग करते हो, you got the point यार, कि आप लोग कभी भी आ, आपसे पहले जो आया है उसको पहले सर्व किया जाता है, और आप लोग जो है अगर लेट आए हैं तो आपको तब सर्व किया जाएगा जब आपका टाइम आएगा, ठीक है। तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है क्यू का। और क्यू डेटा स्ट्रक्चर की अब यहाँ पे बात कर लेते हैं। हमने स्टैक की बात की थी। स्टैक में क्या होता था कि जो एलिमेंट हमने सबसे अंत में डाला था, लास्ट इन, वो हमारा फर्स्ट आउट होता था। लेकिन क्यू में ऐसा नहीं होता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि क्यू में कौन सबसे पहले सर्व किया जाएगा, इसी क्यू में देख लो आप लोग कौन सर्व किया जाएगा। ये जो भाई साहब ब्लू शर्ट में आगे खड़े हुए हैं, इनका हाथ भी देखो इन्होंने घुसा रखा है काउंटर में, कोई और ले भी नहीं सकता टिकट बीच से आके। लेकिन अगर वैसे भी आप देखो तो ये इनको सबसे पहले सर्व किया जाएगा, ये अपना टिकट लेके सबसे पहले जाएंगे, फिर इनका नंबर आएगा और फिर इनका नंबर आएगा। और कोई बीच में लाइन तोड़ता है तो ये तीनों मुझे नहीं लगता कि अलाउ करेंगे उसको, इनकी शक्ल देख के मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है। सो यहाँ पर क्या है कि क्यू में सबसे पहले कौन सर्व किया जाएगा, क्यू में सबसे पहले सर्व किया जाएगा जो सबसे पहले आया, ठीक है, जो सबसे पहले आया। तो ये क्या है, फीफो। तो ये था लीफो डिसिप्लिन और ये है फीफो डिसिप्लिन, ठीक है। तो ये क्या है फीफो और लीफो? तो स्टैक हमारा फॉलो करता है लीफो डिसिप्लिन और क्यू फॉलो करता है फीफो डिसिप्लिन, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया। अभी जो स्टैक थी हमारी, इसके बारे में हम काफ़ी बात कर चुके हैं, ठीक है। तो स्टैक तो हमारी हो चुकी है। अब क्यू को हम लोग देखेंगे इस वीडियो से, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर अगर क्यू को मैं ड्रॉ करूँ तो ये मान लो काउंटर है, ठीक है। ये अगर काउंटर है कुछ ऐसा, तो क्या होगा, यहाँ पर लोग आएंगे, मैं बना ही देता हूँ यार लोगों को, फिर ये आएगा और फिर ये आएगा, ठीक है। ये थोड़ा खुश है क्योंकि इसको तीन ही लोग मिले लाइन में, ठीक है, खुश तो ये भी हैं वैसे। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि ये नंबर वन सबसे पहले आया था, ये नंबर टू ये उसके बाद आया था, ये नंबर थ्री और ये नंबर फोर पे आया था। अब आप मुझे बताओ कि अगर मुझे एक एलिमेंट इंसर्ट करना है क्यू में तो मैं कहाँ से इंसर्ट करूँगा? मैं यहाँ इंसर्ट करूँगा, इस एंड से इंसर्ट करूँगा। और अगर मुझे निकालना है एलिमेंट क्यू से तो मैं कहाँ से निकालूंगा? मैं इसको निकालूंगा बाहर, भाई इसका टिकट हो गया तो ये जाएगा ना, यहाँ पे कोई आ, वो तो है नहीं, लॉज तो खुला हुआ नहीं है जो यहाँ पे बैठा रहेगा, ये इसको भेज देगा काउंटर वाले, कहेगा भाई टिकट हो गया जाओ यहाँ से। तो ये यहाँ से आप निकालते हैं, यहाँ से आप लोग जो है एलिमेंट्स को डालते हैं अंदर क्यू के, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर ये देख सकते हैं कि जो इंसर्शन है और डिलीशन है वो दो अलग अलग एंड से हो रहा है। तो आप इसको बोल सकते हैं इंसर्शन एंड, मैं इसको इंसर्शन एंड बोलता हूँ और इसको मैं डिलीशन एंड बोलता हूँ। तो यहाँ पर I N S यानी इंसर्शन एंड और ये डी ई एल मतलब डिलीशन एंड, ठीक है। तो यहाँ पर हमें दो एंड मेंटेन करने पड़ेंगे। स्टैक में क्या होता था, स्टैक में हम जहाँ से डालते थे वहीं से निकालते थे, यहाँ से डालते थे इसी एंड से निकालते थे, एक एंड हमारा लॉक्ड रहता था यहाँ पर, क्योंकि स्टैक का कॉन्सेप्ट ही कुछ वैसा था। लेकिन क्यू में हमें दो पॉइंटर्स यहाँ पर, या फिर हम जिस भी यहाँ से इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं वो इंप्लीमेंटेशन पर डिपेंड करेगा कि कैसे हम लोग इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे। एक एंड से इंसर्शन हो रहा है, एक एंड से डिलीशन हो रहा है। इंसर्शन जो है वो यहीं से होगा, यहाँ पे बीच से घुस नहीं सकता कोई, और डिलीशन इसी एंड से होगा क्योंकि ऑब्वियसली यार ये क्यों जाएगा, इसको टिकट नहीं मिला तो, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग जो है क्यू का एक बेसिक आइडिया आपको लग गया, ठीक है। अब मैं आ जाता हूँ थोड़ा सा मैथमेटिकल टर्म्स में और मैं आ जाता हूँ queue as an abstract data type. तो मैं यहाँ पर लिखूँगा क्यू ए डी टी, यानी कि queue as an abstract data type. हमने एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप की बात की थी, मैं क्यू ए डी टी को डिफाइन करूंगा। किसी भी एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप में दो चीज़ें होती हैं हमारे पास, एक तो डेटा होता है, ठीक है। तो क्यू में क्या डेटा होगा हमारे पास? क्यू में मुझे सबसे पहले तो स्टोरेज यूज़ करनी पड़ेगी, यानी कि मुझे स्टोरेज चाहिए होगी जिसमें मैं एलिमेंट्स को स्टोर कर सकूं। ये मेरी पहली रिक्वायरमेंट पड़ेगी। दूसरी रिक्वायरमेंट मेरी क्या पड़ेगी? एक इंसर्शन एंड के लिए पॉइंटर, इंसर्शन एंड के लिए मेरा एक पॉइंटर, ठीक है। इंसर्शन एंड को किसी तरह से मैं स्टोर करूंगा और मैं यहाँ पर नंबर थ्री में लिख देता हूँ कि मैं डिलीशन एंड को किसी तरह से स्टोर करूँगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि भाई मैं डिलीशन एंड को किसी तरह से स्टोर करूँगा। फिर दूसरी चीज़ जो होती है हमारे पास किसी भी एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप में, वो होते हैं हमारे मेथड्स। तो मेथड्स मैं इस क्यू ए डी टी में कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स ऐड करना चाहूँगा। एन क्यू, एन क्यू का मतलब होता है कि एक बंदा क्यू में आ गया तो उसको हम एन क्यू करेंगे, ठीक है, यानी कि उस बंदे की ऑनबोर्डिंग इन द क्यू, ठीक है। ये मेरा पहला मेथड हो गया। और दूसरा मेथड मेरा क्या होगा? दूसरा मेथड होगा मेरा डी क्यू।
ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, यानी कि अगर इस बंदे को टिकट मिल मिल गया तो ये हो जाएगा डी क्यू। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डी क्यू, और यहाँ पर कोई बंदा आएगा अगर तो वो हो जाएगा एन क्यू, ठीक है। तो एन क्यू और डी क्यू आप समझ गए क्या होता है, ये बंदा होगा एन क्यू, ये बंदा होगा डी क्यू, ठीक है। तो ये भी आप समझ गए। अब हमारे पास कुछ और भी मेथड्स हैं जो कि हम डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि हमको ज़रूरत पड़ सकती है फर्स्ट वैल्यू की कि भाई कौन सा बंदा सर्व हो रहा है, नंबर वन पोजीशन पे कौन सा है। फिर हमारे पास ज़रूरत पड़ सकती है हमको कि सबसे लास्ट में कौन है, लास्ट वैल्यू की, तो मैं लास्ट वैल नाम का एक फंक्शन इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। उसी के साथ साथ मैं अपने इसी एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप में और मेथड्स ऐड कर सकता हूँ, लेकिन इतने मेथड्स हमारे पास काफ़ी होते हैं। एक मेथड और मैं ऐड करूँगा और वो है मेरा आ, कि ये जो मेरी क्यू है इसमें पीक अगर मैं करना चाहता हूँ, पीक द क्यू, और ये लेगा पोजीशन और बताएगा मुझे नंबर वन पे कौन है, नंबर टू पे कौन है, नंबर थ्री पे कौन है, नंबर फोर पे कौन है, ठीक है। फिर एक इज़ एम्प्टी और इज़ फुल भी ऐड कर लेते हैं, इज़ एम्प्टी, ठीक है, और एक हो जाएगा इज़ फुल. और ये है मेरा queue as an abstract data type जो कि मैंने डिफाइन किया है। एक दूसरा queue as an abstract data type कोई और डिफाइन कर सकता है, उसमें वो और मेथड्स ऐड कर सकता है, लेकिन मैं अपने इस queue as an abstract data type में इतने मेथड्स ही रखूंगा। और जनरलाइज करूं अगर मैं क्यू के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्टली यूज मेथड्स हैं वो मैंने इसमें कवर कर दिए हैं। तो हमारे पास queue as an abstract data type में ये स्टोरेज चाहिए, ठीक है, और स्टोरेज के साथ साथ मुझे एक इंसर्शन एंड चाहिए, डिलीशन एंड चाहिए। फिर ये सारे मेथड्स चाहिए। enqueue मतलब अगर मैं क्यू में किसी को ऑन बोर्ड कराना चाहता हूँ, डालना चाहता हूँ अगर किसी इंसान को क्यू के अंदर, तो enqueue करूँगा। डी क्यू करूँगा अगर किसी का काम हो गया है तो उसको निकाल दूंगा मैं क्यू से। फर्स्ट वाल मतलब सबसे आगे कौन है, लास्ट वाल मतलब सबसे पीछे कौन है, पीक पोजीशन मतलब पोजीशन थ्री पे कौन है, नंबर टू पे कौन है। स्टार्टिंग फ्रॉम here मैं यहाँ से देख सकता हूँ कि भाई पोजीशन वन पे कौन है, टू पे कौन है, थ्री पे कौन है। इज़ एम्प्टी, क्या क्यू एम्प्टी है, क्या काउंटर खाली पड़ा हुआ है। इज़ फुल, क्या इसकी कोई लिमिट है, क्या हम कोई लिमिट लगा रहे हैं। अगर हम कोई लिमिट लगा रहे हैं यहाँ पर तो क्यू फुल हो जाएगी। अब यार अगर आपने पूरा जो स्टेशन था रेलवे का वही भर दिया पूरा, तो फिर कोई अंदर ही नहीं घुस पाएगा, तो, तो फिर मतलब फुल हो जाएगी ना क्यू। तो इस फुल भी यहाँ पर जो है हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अब एक बात और बताना चाहूँगा यहाँ पे, ऑब्वियस है लेकिन उसके बाद भी बताऊँगा कि ये जो क्यू होता है, ठीक है, ये सिर्फ हमारी इंडियन रेलवे से लिमिटेड नहीं है। तो एक एग्जाम्पल था जो कि मैंने दिया, not limited to any type of counters. ऐसा नहीं है कि रेलवे काउंटर्स तक ये लिमिटेड है, इसके और भी बहुत सारे यूजेस हैं। ये just one of the examples है जो कि बहुत अच्छे से समझ में आता है हमको क्यू का, इसलिए हम लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक नोट है, ठीक है, कि क्यू सिर्फ काउंटर्स के लिए लिमिटेड नहीं है। उसी के साथ साथ क्यू को can be implemented in various ways. इसको आप बहुत तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैं अगर एरे यूज़ करना चाहूँ तो मैं एरे की सहायता से इंप्लीमेंट कर सकता हूँ क्यू को, मैं लिंक्ड लिस्ट की सहायता से कर सकता हूँ, मैं स्टैक की सहायता से भी क्यू को इंप्लीमेंट कर सकता हूँ, ठीक है, मैं स्टैक की सहायता से भी इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। तो अगर मैं बोलूँ कि मेरा एक पहला एक जो वे है जिससे मैं इंप्लीमेंट कर सकता हूँ क्यू को, वो है यूजिंग एरेज। नंबर दो में मेरा आ जाएगा using linked list, using linked list, और नंबर तीन में मैं लिख दूंगा यूजिंग अदर एडीटीज, ठीक है। तो हम एरेज और लिंक्ड लिस्ट को नज़दीकी से देखेंगे। अदर एडीटीज भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बस ये है कि मैं अदर एडीटीज को टच अपॉन नहीं करूंगा इनिशियली, बाद में कभी मैं वीडियो बना दूंगा, बट, अ, क्यू को स्टैक से कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, क्यू को किसी और एडीटी से कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, इस तरह के बहुत सारे आपको क्वेश्चंस बन सकते हैं, मैं उनको टच अपॉन नहीं करूँगा। यहाँ पर हम सिर्फ बात करेंगे कि जो हमारी ये क्यू, अ, है ये किस तरह से एरे से इंप्लीमेंट होती है और लिंक्ड लिस्ट से कैसे इंप्लीमेंट होती है। सो आई होप कि वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा, और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा यार तो, अ, वीडियो को लाइक करो, और उसी के साथ साथ आप लोगों ने अगर डेटा स्ट्रक्चर की playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको एक्सेस करो। अगर आप लोग वीडियो लाइक नहीं कर रहे हो तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ इस वीडियो को लाइक करो। मैं सिर्फ कह कर नहीं जाना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि दिल से आप लोग इस बात को फील करो कि ये वीडियोस आप लोगों के लिए हेल्पफुल हैं और आप उसके बाद लाइक करो। मैं सिर्फ कहकर जाने वाला इंसान नहीं बनना चाहता कि मैं बोल दूँ लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। मैं दिल से चाहता हूँ बस आप कम से कम इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.